हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Dharender singh। आज की इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर फाइव हम डिस्कस करेंगे। Question number five financial statements का, chapter 19 accounts. आपको बता दूं कि इससे पहले मैंने trading account क्या होता है, trading account में जो gross profit कैसे निकलता है, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बात कर रखी है। वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ, सबसे पहले आप वो वीडियो जाके जरूर देखिए, तभी आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आएगा अच्छे से, ठीक है। तो वो वीडियो आप जाके पहले देखिए, क्योंकि वहीं से आपको समझ में आएगा कि gross profit निकालते कैसे पहले तो, ठीक है। तो चलिए फिर अब स्टार्ट करते हैं। देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि आपको gross profit निकालना है इस इंफॉर्मेशन से। आपको ओपनिंग स्टॉक दे रखा है, क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है, परचेजेस दे रखी है आपको साढ़े आठ लाख की है, कैरेज ऑन परचेजेस भी दे रखा है, और कैरेज ऑन सेल अलग है, ऑफिस रेंट, सेल्स, ये सब दे रखा है। आपको निकालना है gross profit। देखो मैंने पहले ही बताया था gross profit निकालने का तरीका क्या होता है, एक बार दोबारा समझ लेते हैं। तो देखिए gross profit जो निकलता है वो बेसिकली किस तरह से निकलता है। अगर हम gross profit की बात करें, सबसे पहले आपको क्या करना होता है, जो भी आपका सेल करके रिवेन्यू हुआ ना, वो आपको लेना होता है, ठीक है। रिवेन्यू जो यानी कि सामान बेच के जो पैसा आया आपके पास, क्योंकि gross profit कैसे निकलता है, जो आपने बेचा और बेचने के टाइम में जो खर्चे किए उसको माइनस कर दो तो समझ में आएगा कितना बेचने के टाइम पे प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। So revenue from sale of goods, यानी कि जो बेच के आपको जो पैसा मिला वो आपको लेना है। फिर माइनस कर देना होता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, यानी कि सामान को बेचने की लागत क्या थी, यही आपको लेना है। तो इसको तो हम आराम से क्वेश्चन में मिल जाता है, ये निकालना पड़ता है। फिर ये निकालने का भी तरीका मैंने बताया था, एक बार दोबारा समझ लेते हैं कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, सबसे पहले उसमें क्या लेना होता है, ओपनिंग स्टॉक, कि साल की स्टार्टिंग में कितना स्टॉक आपका पड़ा हुआ था, जो आपको खरीदना नहीं पड़ा लेकिन पिछले साल आपका बचा हुआ कोई स्टॉक था वो पड़ा हुआ है, तो ये आपके लिए ये भी खर्चा है, क्योंकि स्टॉक तो स्टॉक है, इस्तेमाल तो कर रहे हो ना, जो भी स्टॉक आप इस्तेमाल कर रहे हो बेचने के लिए ये बन, तो वो भी आपका खर्चा है। फिर अगर आपने कोई नया स्टॉक खरीदा, परचेजेस, तो वो भी आपको लेना है इसके, क्योंकि वो भी खर्चा है। जो नहीं खरीदना पड़ा वो भी खर्चा है, जो खरीदना पड़ा वो भी खर्चा है, और खर्चा वो भी है जो परचेज करते हुए जो भी खर्चे हुए उसे डायरेक्ट एक्सपेंस बोलते हैं, या सामान को बनाने के लिए जो भी खर्चे हुए वो डायरेक्ट एक्सपेंस होता है, वो भी आपका देना है। उसके बाद माइनस कर देना होता है जो सामान बच गया, क्लोजिंग स्टॉक, वो अगर माइनस कर दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि सामान को सिर्फ जो बेचा है ना उसका खर्चे कितने थे, क्योंकि अगर सामान को बेचा है लेकिन उसमें कुछ सामान बच गया वो आपने अगर माइनस नहीं करा तो फिर वो आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाएगा, मतलब कि उसमें सारा सामान आ जाएगा कि जो बिक पाया और नहीं भी बिक पाया। लेकिन आपको जो नहीं बिक पाया स्टॉक वो आपको माइनस कर देना है, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि जो सिर्फ सामान बिका है उस पर खर्चा कितने हुए। तो उसके लिए हम ये करते हैं। अब आप देखिए ज़रा कि अब क्वेश्चन में आते हैं और ये वैल्यू पुटअप करते हैं। देखो क्वेश्चन में आए तो देखो ओपनिंग स्टॉक दे रखा है सबसे पहले दो लाख का, तो दो लाख रुपए का ओपनिंग स्टॉक है। उसके बाद देखो परचेजिंग दे रखा है साढ़े आठ लाख। तो पहले तो ये लिखते हैं, आपके सामने दे ही रखा है ओपनिंग स्टॉक दो लाख, तो यहाँ पर दो लाख लिखते हैं। फिर परचेजिंग दे रखा है साढ़े आठ लाख का, वो भी लिख देते हैं। डायरेक्ट एक्सपेंसेस क्या होते हैं, तो जो बेसिकली जो डायरेक्टली इफेक्ट करते हैं प्रोडक्शन को या खरीदने के टाइम पे खर्चे कर सकते हो। जैसे लिखा हुआ है कैरेज ऑन परचेजेस। देखो कैरेज भी दो तरीके का होता है, एक होता है खरीदते हुए, यानी कि सामान को आपने कोई स्टॉक को खरीदा, रॉ मटेरियल को खरीदा, जो आपका रिक्शे का किराया लगा वो कैरेज है तो तेईस हज़ार रुपये। एक होता है सामान को बेचा, तो जिसके जो बेचा तो जिसके घर पहुंचा सामान कस्टमर के, उस पर जो खर्चा आपने किया ये अलग है। आपने ये वाला खर्चा नहीं लेना जो बेचने के टाइम पे हुआ था, क्योंकि बेचने के टाइम पे वाला जो खर्चे है वो हम इसके अंदर नहीं जोड़ते। हमें, हमें सामान को बेचने के टाइम तक जो भी खर्चे हुए सिर्फ वो लेने हैं, बेचने के बाद वाले नहीं, क्योंकि मुझे gross profit निकालना है। gross profit निकालने के लिए हमें सिर्फ वो खर्चे माइनस करने होते हैं जो सामान को बेसिकली बनाने के लिए या बेसिकली सामान को बेचने तक जो भी आपका प्रॉफिट हुआ वो आपको लेना होता है। कि सामान को जो बेचा उस बेचने के लिए, बेचने के टाइम पे जो भी प्रॉफिट हुआ, ठीक है, तो बेचने के बाद वाला प्रॉफिट वो अलग निकालते हैं, वो trading account में नहीं लेते। तो सामान को खरीदते हुए जो हुआ खर्चा वो तेईस हज़ार पे हुआ, ये डायरेक्ट एक्सपेंस होता है। तो ये तेईस हज़ार पे हम यहाँ तेईस हज़ार पे लिखेंगे। ऑफिस रेंट जो आपको दे रखा है ये आपको नहीं लेना, क्योंकि ये ऑफिस का रेंट है, ये तब हम खर्चा, ये ऑफिस का खर्चे होते हैं, ऑफिस के खर्चे trading account में नहीं लेते। gross profit में सिर्फ फैक्ट्री के खर्चे लेते हैं, फैक्ट्री के खर्चे, क्योंकि फैक्ट्री में सामान को बनाना होता है, फैक्ट्री के खर्चे लेते हैं सिर्फ और मैन्युफैक्चरिंग के खर्चे लेते हैं। ये सब आपका कब होते हैं खर्चे, कि सामान अभी बिका नहीं है, बिकने से पहले वाले खर्चे लेने होते हैं। ऑफिस रेंट तो भैया ऑफिस के खर्चे है, ये, ये आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है, डायरेक्ट नहीं होता। डायरेक्ट एक्सपेंस लेना होता है हमें, समझ आ रही बात? डायरेक्ट एक्सपेंस लेना होता है, इनडायरेक्ट नहीं। इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है जो प्रोडक्शन को डायरेक्ट इफेक्ट डालता है। मतलब अगर मैंने कोई ऑफिस रेंट नहीं भी दिया ऑफिस रेंट अगर मैंने नहीं भी दिया तब भी मेरा काम चलता रहेगा, ऐसा नहीं कि प्रोडक्शन रुक जाएगी, इसलिए ये आपको नहीं लेना। ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है और इनडायरेक्ट एक्सपेंस आपको नहीं लेना होता, आपको डायरेक्ट एक्सपेंस लेना होता है। डायरेक्ट एक्सपेंस कौन होता है? जो प्रोडक्शन के टाइम पे खर्चे हुए वो वाले, या प्रोडक्शन को जो डायरेक्टली इफेक्ट डालते हैं, ये इनडायरेक्ट इफेक्ट डालता है। और अब दे रखा है सेल्स, तो सेल्स ले गए चौदह लाख सात हज़ार की, तो वो तो अलग ले गए, पहले क्लोजिंग स्टॉक ले गए। क्लोजिंग स्टॉक जो माइनस करना है, क्लोजिंग स्टॉक कितना है, एक लाख अस्सी हज़ार, तो ये माइनस कर देना है, ठीक है, ये माइनस कर देना है। तो देखो अब यहाँ पर टोटल करेंगे इसका, ये टोटल आप करोगे तो ये कितना आ रहा है, बारह लाख सेवेंटी थ्री थाउजेंड, उसमें से एक लाख अस्सी हज़ार माइनस कर देंगे, ठीक है। और जब हम ये माइनस कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, तो बेसिकली हमारा आ जाएगा दस लाख तिरानवे हज़ार। अब हम gross profit निकालते हैं, तो gross profit निकालते हैं। अब अब देखो revenue from sale of goods, ये क्या है, ये क्या है, ये बेसिकली आपको क्वेश्चन में दे भी रखा है। सेल्स, यही तो है कि सेल्स चौदह लाख सात हज़ार की हुई, तो उसका मतलब जो सामान बिका वो कितने का बिका, चौदह लाख सात हज़ार रुपये का। तो चौदह लाख सात हज़ार रुपये का सामान बिका और उस बिकने के लिए सामान को जो बिका उसके बिचने, बिकने के लिए जो भी आपका खर्चा हुआ वो कितने हुए, बिक यानी कि सामान को बना, बनाने का खर्चा नहीं, बिकने का जो लागत लगी वो कितनी लगी, दस लाख तिरानवे हज़ार। तो उसका मतलब सामान को बेचने के टाइम पे जो प्रॉफिट हुआ वो कितना हुआ, फिर वही तो निकालना है, तो वो कितना हुआ, पाँच लाख चौदह हज़ार, ये हुआ, ठीक है, पाँच लाख चौदह हज़ार। और सॉरी सॉरी असल ये हमारी थोड़ी गलती हो गई थी, ये, ये जैसे कि यहाँ पर दस लाख पचास हज़ार था, ठीक है, और ये दस लाख सेवेंटी थ्री थाउजेंड होगा, उसमें से एक लाख अस्सी हज़ार जब हम माइनस करेंगे ना तो यहाँ तो नाइन सही है, ठीक है, एक लाख अस्सी हज़ार जब हम माइनस करेंगे तो यहाँ तो नाइन सही आएगा, लेकिन ये जो है यहाँ पर eight lakh ninety three thousand आएगा, ठीक है। तो अब सही है हमारा, अब सही है, देखो पाँच लाख चौदह हज़ार अब वैसे बिल्कुल आएगा। तो उम्मीद करता हूँ जैसे आपको समझ में आएगा क्वेश्चन, वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, all the best.